कि यह सेशन जो है आपके लिए यूजफुल हो सके कुछ ऐसे टिप्स और जो मुझे लगता है कि हमने अनुभव पर सीखे हैं कि लोगों को क्या-क्या देखतें आती हैं क्या-क्या नहीं होना चाहिए डूज और डॉन डूज पर भी हम बात करेंगे तो आज का हमारा जो बे सबसे पहले हम बात करेंगे कि यह गवर्नेंस बेसिकली क्या सीज है यह गवर्नेंस पर हम बात करने वाले यह गवर्नेंस और एसेंशल ऑफिस इसकिल्स पर तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि यह गवर्नेंस ब्सिकली क्या सीज है यह गवर्नेंस हम लोग क्या समझते हैं छो अगर हम इस पर बात करें यह जरूरी है इसकी उप्यूगीता हमारे ले क्यों इतनी महत्रपून है अगली हम अपनी चर्चा जारी रखेंगे best practices of e-filing या e-file naming फिर हम बात करेंगे e-governance पर फिर हम बात करेंगे कितने तरह का interaction e-governance के माधियम से हो सकता है e-governance की क्यों आविशक्ता है फिर हम बात करेंगे कि जो projects हैं जो schemes हैं जो e-governance के तहट पुरे देश भर में चल रही हैं वो कौन-कौन सी हैं बहुत संक्षित रूप में उनको हम जानने की process करेंगे और उसके बाद जो मज़ेदार हमारा hands-on session है वो है text editor MS Word पर उसमें कुछ ऐ इसी चीजें जो अमोमन लोगों को परिशान करती हैं जब आप अपना work कर रहे होते हैं MS Word पर हमें टाइप करना लिखना चोटा मुटा डॉक्मेंट बनाना प्रिंट करना सब को आता है not need to explain anything over it but कुछ ऐसी चीजे अगर हम उनको सीख है मुझे लगता है कि वह हमारी quality जो ह प्रजेंट कर सकता है इसी प्रकार कुछ चीजें हम MS Excel में भी बात करेंगे बोथ हार बेजड़ ऑन इनो हैंड्सओं ट्रीनिंग सो आयल ट्राइट कि हम अच्छा आपके सांथ साजा कर सकें बहतरीन आपको दे सकें सबसे पहले बात आती है कि फाइल मैनेजमेंट आप आते हैं तो हम सारी डॉक्यूमेंट आपके पास अपना मोबाइल आप देखेगा उसमें हजारों की संख्या में आपके पास फाइल से आईधर टेक्स्ट फाइल हो पीडियाफ हो इमेज हो सो आपने कभी देखा कि अगर जरूरत पढ़ने पर आप इमेडिएटली अपना पासाल पुराने डिड़ा भी आपको फिंगर टिप्स मिल जाता है नहीं बहुत बार आपको पता है ऐसा जैसा डॉक्यमेंट मेरे पास है मैंने बनाया है इसकांड और इमेज आविग वारे साथ भी होता है कई बारे से तो बेटा मिस्मेंट पर गड़ते हैं तो वी आर सर मैं इमेज दोकुमेंट और्ड यो दोक्यमेंट वीडियो दोकुमेंट और एनी अदर फॉप सबसे महत्तिपूर्ण चीज बिगए ऐखस्पर्ट बिगए टेकनिकल परसंग बिगए इसकेल कंपिटर से भी हमारे लिए सबसे महत्पूर्ण चीज है वो यह है कि हमें अपना e-data, e-file management प्रॉपरली करना आना चाहिए। अगर हम यह नहीं कर पा रहे हैं तो कहिन कहीं हमारी skill में कमी है। सो क्यों जरूरी है पहला मैंने आपको आसे बताया इसलिए जरूरी है कि जब आपको जरुत पड़ा इजीली सर्च कर सकते हैं। कि बहुत सारे data अपने mail पर रखो उसका क्या फाइदा है कि कभी भी में mail से access कर सकता हूं अगर किसी को document देना है तो आप दे सकते हैं। बसरते हैं अब mail में भी आपके पास में मुझे लगता है मेरी email में कम से कम more than 5000 emails और आप लोगों के भी ऐसे होंगे। पांच हजार email में से वह mail भूणना जिसमें आपका document है यह भी अपने आप में tough काम है। इस नट इजी जब आपको जुरत पड़ती मिली नहीं रहा है। तो यहां सब चीजें जो एक direction की तरफ दिखा रही है that is called file management आपको e-file management करना आना चाहिए। हम लोग घर में जो हमारे goods चीजें है kitchen की चीजें kitchen में रहती हैं और दूसरी तरह की चीजें अलग जगे रहती हैं हमारे घर में भी जो goods कहा है that is organization that is management अगर नहीं होगा सो हमें कौन सी चीज कहां मिलेगी बहुत महत्पूर्ण चीज है दस्तावेज होंगे तो आपको अलमीरा में रखने होंगे वह आपको हम physically भी ऐसा करते हैं जब हम physically चीजों को organize करके समालने की चमता रखते हैं क्यों because of their need जब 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 रिटरी वर और ऑगोनाइजड तो इफाइल मेनेजमेंट की आविशक्ता तीन मुखी बिंदों पर है एक जब आपको जुरत पड़ेगी आप ढूट सकें सर्च कर सकते हैं आपका सर्च इजी हो आपको मिल जाए मैंने बीस पेस का एक टेक्स डोकिमेंट बनाया आसे दो साल पहले और तब उसको बनाने में मुझे पांस दिन लगे और आज नहीं मिल रहा है इसका मदलब क्या है वो पांस दिन की मेनत जीर हो गई आप समझे न यह चूटी-चूटी चीजे हैं मैं बहुत सारे अपने को देखता हूं आपने वर्क प्लेस में देखता हूं लोग इसको बहुत बना रहें उसका नेम प्रॉपर हो कैसे नेम रखे जाएंगी विल डिसकस लेटर उन दूसरा रिट्रीवल का मतलब क्या आपने डॉक्यमेंट कर दिया दिखा दिया सब कुछ कर दिया अब आपको एडिट करना है उसको बंद कर दिया एक अपते पुरानी बात होगे आपक की क्या फीचर से एक तो सर्च आपको आसान होगा हुआ क्यों करें दूसरा आपको डिटा रिट्रीवल होगा जब चाहेंगे आपको मिल जागा तीसरा अगर आपका डेटा ऑगनाइजड है तो आपको डेटा को रियूज करने में वड़ी आसानी होगे कई सारे काम हमारे होते हैं आपने पहले किया हुआ है आप उसी से मिलता जुद्धा कुछ काम और करना चाहें तो यह तीन बहुत महत्पूर्ण बात हैं जब आप डेटा को इफाइल मेनेजमेंट की हम अगर बात करें दूसरा अब आप बात आती कि कई सारे हमारे साथ ही हमसे पूछते हैं स जब आप नाम डालते हैं तो जो सेंटेंस होता है उसके कुछ वर्ट से वह उठा लेता है फाइल में वैसी फाइल से हो गई जब आप अपने डीटा को सेप करेंगे तो यू यू तो नो वैर्ट एट हैज मिंस आपको पता होना चाहिए उसे वह काहा है तो उस और जो भी आपने डीटा किया है जो भी आपके फाइलिंग है वह प्रॉपल यगर एक फोल्डर उस और गनाजिशन के नाम का होगा तो आपको ञांसी होगा जब आप करना जाहेंगे लिए मीडिया साइमेरे लेक्टर से हैं यह मेरी टेक्स्ट हैं मेरी चाहाँ और सारी चीज़ य Turns और भी अपने वहां के लिए रख्री शरी तो, अब नेवहां से आपने लिए कि आप आज से हमारे इस लेक्चर का फाइदा तभी होगा जब आज से हर वो व्यक्ति जो इस ऑनलाइन वाक्षोप से जोड़ा है उसका इफाइल मैनेजमेंट बहुत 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 होगा मैं कई बार देखता हूं मैं मैं सिर्फ अपने और्गनाजेशन की बात नही मैं बने मैं भीकोज sono मिसमेनजमेंट और वाइलिंग हमें वह डॉक्यमेंट दूबारा प्रपेर करने पड़े हाव टाभ जॉब होमेरे सांती हमारे साथ जोड़े हैं हमारे सस्तान से जोड़ेए वह जानते है कि यह कितना मुश्किल काम होता हमारे उन डॉक्यमेंट को द पहले टाइप कर रहे जा चुके हैं और दोबार फिर टाइप किये जा रहे हैं वाई विकॉज अब नॉल एन वोइड हम देखी नहीं रहें इन चीजों को हमारा ध्यान नहीं है कंप्यूटर का सिर्फ मतलब इतना नहीं है कि सब काम आटोमेटिक हो रहा है करना तो हम ही है ना कंप्यूटर थोड़ी कुछ करता है आगे पढ़ते हैं अगला हमारा पार्ट है कि जब हम फाइल मैनेजमेंट की बात करें तो हमें किन चीजों का ध्यान दाखना चाहिए क्या चीजें हमाले बहुत महत्पूर हैं उसमें सबसे पहला जो महत्पूर है वह नेमिंग डूल्स ऑफ इफाइल्स यह सबसे ज़्यादा निगलेक्ट की जाने वाली चीज़े जो हम आप लोग करते हैं मैं इस लेक्चर के बाद से यह जो पीपीटी है यह आप लोग को स अच्छी है वह शौट और वेल्मेंट हो आप फाइल का नाम कुछ भी ना डालने कुछ जिस तरह का उसमें मट्रियल है ताकि जब आप कभी फूचर में सर्च करें तो आपको अगर फाइल पहले तो सर्ची नहीं होती इतनी इजी अगर आप अच्छा नाम रखेंगे इज क्या होगा अगर आपके पास सर्च में 200 डोकिमेंट आगे तो आपको 200 के 200 फाइल खोलनी पड़ेंगे चेक करना पड़ेगा एक एक करके मेरा जो मैं कंटेंट देखना चाहरा हूं धूनना चाहरा हूं वह इन में से कौन सी फाइल में है यह इसका सबसे बड़ा डिस लगनाइट डिया है क्टिकीन देखना ची करते submitted से पता रहा क्या रखना चाहिए इससे क्या फाइदा होगा आपको जितने अगर आपको यह चाहिए कि आपको किसी किसी उस पर डिंट तो आपका कोई जी रो डूट जी रोटीजिए अब नॉट लैंसे पूस प्रोशेजर लेकिन इनका सीकुएंश नहीं है यह उसने गवर सपॉच पहले वाला जो ऑफिस प्रोशेज्डर वन नेग्स वज ऑफिस प्रोसेजर टू, तू, आप देख रहे ना वह वन चीन हो गया और आगे पूर्थ पार्ट है कि जब हम कुछ प्रोग्राम कर रहे हैं हम कई कोई चीज़ स्टोर कर रहे हैं तो उनका उनका तरीका क्या होना चाहिए उसने एक डिरेक्टरी बना दिए उनका करिकुलम कमेटी आप एक पर्टिकुलर तरह का मैंने का न हम हम इवेंट वाइज लोगेश दोजार मेजोरी आप पीपल दोजार कनेक्टेट वित उस राइड ना व्लाइज वेंवर्वर्विश एंवर्विश एक्टिविटी तो इस विल्यूर्ट इस विल्विटेट अगर एक ही काम को दो बार करो तो मुझे नहीं लगता कि हमने कुछ सीखा हम कुछ निसीखवा तक आप देखेंगे कि इस टेकनीक के बाद से आपका बहुत सारा समय बच रहा है जब आप जो डेटा से आपको मिल रहा है मंतली रिपोर्ट साब लोग बनाते हैं आपकी मंतली रिपोर्ट पॉपरली हर साल की हर मेहने की पॉपली अरगोनाइज होने चाहिए यह बता रह है क्या नहीं करना चाहिए कि अगर एड़िजमेंट से रिलेटेट कुछ डॉक्यमेंट हमारे पास है तो उसने किस तरीके से नाम देखे रखे इस ने पास है यह चीजें हमारे पास हमेशा के लिए इस प्रॉपर पॉमेट मुष्ट करेंगे नेक्स्ट विए नंबर के अकॉर्डिंग भी सेव कर सकते हैं आपने चार्ट नाम की फाइल है जो 2006 में बने जिसका वर्जन तू आपने रखा हुआ है सो एक प्रॉपर मीनिंग उससे निकल के आ रहा है अगला वर्जन थी बनाए 2006 में आपने अपडेट किया उसको बाद बाद आप कभी भी मुझे चाहिए कि वर्जन टू को मैं क्या था मेरा और चार्ट आइक इन गेट इस वेरी इसी वेरी इसी तो यूटिलाइज मुझे ऐसा लगता है कि हमने चैपॉइंट से बात करिए चैप बहुत महत्तों हैं जब आप अपना अपना डिजिटल डेटा या इ जब हम इफाइल मैनेजमेंट करें हमारे सभी सांथियों को इफाइल मैनेजमेंट की बड़ी समझ से हमें भी बहुत दिक्कत होती है हम कोशीज करते हैं कि उसको औरगनाइज करके रखा जाए सो डिस्केप्टिफ फाइल नेम्स आर एन इंपूडेंट पाट ऑप औरगना पड़े मेरे पास स्टुटेंट का रिकॉर्ड है स्टुटेंट डिकॉर्ड सेशन 2020 की यह आपने लिग दिचा इंप फॉस्टियर हिंदी मुझे पता लगिया कि यह फाइल में एंप फॉस्टियर के जो बच्चे हैं हिंदी के उनका रिकॉर्ड है या उसका इमेल से सो आप जिस जिस रखव नहीं हैं सबस्क्राइब कर सकते हैं आंश किन्प कर सकते हैं सबस्ट बेस्ट थैजैस है उङ्षिस क्या क्या होना चातीए फाइल कि नाम प्रॉपर्ली रखे जाने emocAG यmotion कि額 यह उसका दूसरा फाइल नेम शुट भी शॉटर बट डिस्क्रिप्टिव बहुत बड़ा नाम ना हो ताकि कभी आप सर्च करें किसी फोल्डर में जाएं बहुत बड़े नाम होते तो वह पुरी लाइंग के पराबर जगह ले ले लेता है हलाकि जहां तक मुझे जानका रही है 255 करेक्टर का फाइल नेम यह ले सकता है बट वी तो डू दिस अवाइड इस्पेशल करेक्टर सब्सक्राइब जब हम फाइल का नाम रखते हैं कुछ भी टाइप करते हैं फाइल के नेम में तो इस आइडेंटिफायर्स किसी फाइल का नाम या किसी फोल्डर का नाम बात कर रहे हैं तो हमें ध्यान रखना है कि उसमें सिर्फ और सिर्फ या तो अल्फबेट्स आएंगे या नंबर्स आएंगे या फिर अंडर्सकोर आएगा तैट्सोर इसके अलबब कोई सिंबल नहीं आगा कुछ लोग हैस लगाते हैं यह सब जो करेक्टर्स हैं these are called special symbols special characters तो हमें यह special characters इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और even space इस्तेमाल नहीं करना चाहिए अब ही हम बात कर Sangay अगर हमें फाइल का नाम बिना Space के रखना है तो कैसे करना मेरे पास है मेरे पास एक फाइल है डैत इस कॉल्लड यू ओ यू शाप्ल प्लेश्मेंट आ गया टिस्हा डिकॉर्ड और तो मैं इसको कैसे जूनेक्ट करों तो मैं किया करता हूं जैनली मेरा क्या करें यू और इसके बाद आप क्या आप करता है जनली हर को यादमी आपकर तैंस स्टेंस बीजुँड़ यू फीर यू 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 धें अंडर्सक का आर बढ़ा कर दीए सो यू इसा करके भी हम मैंने नीचे लिखा हुआ यूज चाहरें इस तरह के सकते हैं इन्क्लूड वर्जिन नंबर अगर आप चाहरें सब्सक्राइब करें कोई आपके पास रिसर्च आर्टिकल आपने लिखें तो उनको आप इस फॉर्मेट में सेट कर सकते हैं ताकि आपको उसको फाइंड करने में इजी रहेगा मैंने मैंने एक 2014 में छापा किसी कोई और ऑथर के सांथ था मैंने इस तरीके से लिख दिया अगला 2015 में छापा यह 2014 की फरवर्डी में छापा आगए से फरवर्डी लिख दिया और बहुत महत्तपून बात यह है कि जब आप जब आप कंवेंशन बनाएं कि हम अपने डेटा का आपने यूज कर रहें तो कि मेरा किसके लिए क्या क्या इंडिकेशन या क्या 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 सिंबल यूज करें तो आगे बढ़ते हैं कुछ और हमने चीजें आपको बताने की कोसिस करें कि कि एलिमेंट्स तू आप काम करें उसके अकौडिंग उसको जो है प्रोफाइलिंग कर सकते हैं लोकेशन वाइस प्रोफाइलिंग कर सकते हैं आप नयनिताल घूमने गए एक बारा आगरा घूमने गए आप वहां से बहुत तरे फोटों कीज के लिए आप लिख दिजिए तो जब यह फोटोज वाला खुलेंगे आप अपने 10 साल 12 साल पंदर साल पुरानी में मुरीज को चेक करना चाहते हैं तो यूवेज वेरी एजीट नेम और के कोड़िंग कर सकते हैं कोई सैंपल डॉक्युमेंट आपने तयार किया है कोई उसके अकशोरी आप कर सकते हैं और वर्जन नंबर है आपने एक जैसे चीजें भात बार कर आए हैं you may write version number so these were the things I think was a very important part about the about the e-filing या e-file management या e-file naming so थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं अब हम बात करेंगे e-governance पर अब e-governance पर बात करने से पहले मेरा आप लोगों से अनरोध है कि अगर आपको कुछ कुछ पूछना हो कुछ questioning अगर आपको करनी हो मुझे लगता आपको permission मेरे ख्याल से मिली हुई है सो नहीं है तो मैं आपको unmute कर रहा हूँ आप मुसे सवाल जवाब कर सकते हैं मज़ेदार सेशन तब ही होगा जब हम जब हम interaction बनाए रखेंगे आपको अगर कुछ सवाल करने हों कोई question हो जो हमने अभी तक बात करिया आपको क्योंकि जो हमने आपसे साजा किया है वह बहुत ही प्रैक्टिकल एप्रोच है बहुत ज्यादा हम लोग उसका इस्तिमाल कर सकते हैं और मैं कई बार देखता हूं कि जो टेक्निकल परसन हैं वह बहुत बड़े बड़े पर पहुंच गए हैं लेकिन हम एमेस एक्सल और बेसिक अलिमेंट्स को बिल्कुल इग्नोर करते हैं इन पर बात नहीं करते हैं जब बड़े डॉक्यमेंट्स एडिट करने लगते हैं या आपके पास डेटा बहुत जादा मातरा में होता इन सब्सक्राइब करते हैं जो किसी इसके लिए इस्तेमाल किया है तो प्रोवाइट एंड फैसलिटेट गोर्मेंट सर्विसेस एक्चेंज आप इंप्रमिशन कम्यूनिकेशन टांजेक्शन और इंटिग्रेशन आफ वेरियस सर्विसेस बहुत कम सब्सक्राइब में समझें जो गोर्मेंट के साथ सिटीजन का या गोर्मेंट के साथ रेदर दें सिटीजन किसी business party का जो अग्धीशन होता है जो टांसफर ऑफ कैसे होगा सो मुझे लगता इगवर्नेंस उसमें बहुत बड़ा रोल निवाता है और कई जगहों पर आप देखते हैं कि बहुत सारी सर्विसेज जहां पर आपको फिजिकली ऑफिस में जाकर के बहुत लड़ाई जगड़ा करना पता बहुत समय खराब करना पता नाव यू अबल तुडू बाई यॉरसल्व दीज आर कॉल्ड अप्लिकेशन ऑफ इकवर्नेंस बहुत सारे जिगह आपने देखा होगा कि क्योंकि हम सीटीजन है हमार्य देमोगेटिक प्रोसेस है तो हमें बहुत सारी सर्विसेज की जड़त पड़ती है जो कि गववर्नेंस अगार उनके लिए बहुत परिशान है कि इतनी क्राउड एक साथ हो कैसे मैनेज करेंगे क्योंकि जो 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 रेशियो है जो आपके पार्टिसिपेंट्स हैं जो सर्विस लेने वाले लोग है और जो सर्विस देने वाले लोग उसमें बड़ा यूज गैप है तो अगर इस तरह क अगर हमें बसना है तो हमें इक तरफ जाना होगा तैट इस गॉल्ड इस की जहां पर हम सरकार की सर्विसेस को या उनके फैसलिटीज को या उनकी स्कीम्स को ऑंलाइन मार्थिम से इलक्ट्रोनिक मार्थिम से एक्सेस कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं अब बात आती है कि इग इस तमाम सारी सुविदाए हैं जिसको हम घर बैठे बैठे ऑनलाइन माध्यम से एक्सेस करते हैं जी तौप इंटरी सकते हैं जाम एंट्रेक्षिन कर सकते हैं शुमर कहएं मादियम से एक मालाब्य तौप आइज की कहते हैं झेas लाइक लोकल गवर्मेंट लाइक सेंटर गवर्मेंट लाइक बिट्वीन सेंटर एंट गवर्मेंट तो इस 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 बहुत सारे अप्लिकेशन कुछ मैंने नाम दिये आप भी बात करेंगे आप मुझे बताएंगे कि आपने और कौन-कौन से एकजामतर हम इस रूप में इसाइघ वराइटि पपबिक सर्वीसेश्जागोर्मेंट वाइशर मुझे नाम लिखेंगें जैसे प्प्लिक थिस्टिजिएस पैडिये यह एक पर हमें जो पॉब्लिक सिस्टम के मादियन से शुख सारी चीज़ें घुए हम अवेल करते हैं गवर्मेंट की स्केम सावि प्रज़ेट नहीं है विद अधार आधार भी जो है वह जी तूप सी का एक्जामपल है शिटीजन सीदे गवर्मेंट से सिटीजन से किनेक्ट कर रहा है तीसरा पासपोर्ड अगर आपको पासपोर्ड बनाना पासपोर्ड का मेजरी आप रेदर ने 1-2 फेस एक यह दो फेस क की स्टेप्स को छोड़के देजर कौल फिजिकल वेरिफिकेशन काइंड आप आप अपको बहुत ऐसे एप्लिकेशन स्वाज माएंगे जहां पर आप सीधे गवर्मेंट की सर्वेस को अवेल करें इसमें को जहां पर गयुद्ट का बीजनेक्ट इूञर के साथ इंटरक्त को था तब बीजनेस आब टो इन्टर्क विश्मिश्ट विजिए टो इंटरक्त विजिए विडिशन फिद्रक्त विश्वेसेशन परन जैसे ओंलाइं टेक्स पेम्टेंड वह उन्लाइं साथ च्स जो लोग जो बिजनेस के लोग हैं, जो पेकर थे हैं, उसके लिए कहीं जाने के जूरत नहीं, तो सिदे गर्मेंट को पेकर थे हैं, so that is one of the example. Another one is government to employees. government सिधे employees के साथ, चाहे वो राज्य सरकार के employee हो, चाहे वो केंद सरकार के employee हो, सिधे interaction करता है, with the help of e-platforms, with the help of digital portals, सॉफ्ट्वेर्स ऐसे इंट्रेक्शन के माध्य में जैसे पैंसन सिस्टम हमने आपको एक एक चांपल के लिए आप लिखा हुआ है इलक्ट्रोनिक इनो फंड जो है प्रोविडेंट फंड है इती अब जिसको हम कह रहे हैं सो यह सब चीज़े का जाब में और सीधे इंप्लइई करता या इंट्रैक्शन करता है sebenरी चार मुख्य टाइब से इसमें किया क्या आता है गौंएंट और मेंट विजनेस गोर्मेंट टूंपलेश तो थुछ आगे बड़ते हैं अब बात करते हैं कि जो एक कॉवर्नेंस कि कुछ हम जो है चीजें आप लोगों साजा कर सकें उसमें पहला है उमंग जिसको हम यूनिफाइड मोबाइल एप्लिकेशन को न्यू एज गोवर्नेंस कहते हैं दूसरा है डिजी लॉकल तीसरा है नेशनल सेंटर पॉर जियो इन्फोर्मेटिक्स चौथा है रेपीट एप अगला है ऊपन फोर्ज अगला है लजनिंग मैनेजमेंट सिस्टम लमेस्ट में बहुत शौट में इनकी बारे में चर्चाया आप से करूंगा यह बहुत जो नाम मैंने लिखेंग इनके अदर बहुत सारे एप्लिकेशन करते हैं अलग अलग परपरज के लिए अलगलग त पर में बताना चाहरा हूं जो उमंग है उस पर क्या-क्या फेसलिटीज अवेलेबल हैं हमने लिखने की कुसिज करी हैं एक डाइग्राम के मादे में से आप समझें इसकाल्ड इन्फोग्राफिक्स बीसिकली अभी हम बात कर रहे थे यह इन्फोग्राफिक्स एक जांपिल है कि जो उमंग है युनिफाइड मोबाइल एप्लिकेशन है मैं चाहता हूं कि आप लोग भी इसको जो है मोबाइल पे एकसेस कर सकते हैं इस एप को इसमें मैंने तो बहुत सारी बहुत कम सर्विसेस में लेकिए इसमें बहुत सारी करोणों लोग इसको रजिस्टर के हुए आप लोग भी बाद देखिएगा इसमें क्या-क्या सर्विसेस आपको एक एप के मातिम से मिल सकते हैं तो यह कुछ हमने दिखाने कोशिज करिए सेंटर गवर्मेंट की हैं स्टेट गवर्मेंट की हैं और यूटिल्टी बिल्स हैं और डॉक्यमेंट्स आपको यहां पर मि समझना चाहते हैं कि साथ नॉम्बर 2021 को उमंग की क्या इस्तिदी है सेंटर और स्टेट गवर्मेंट की जो सर्विसेस हैं वह 1317 सर्विसेस एक्टिव हैं इस पर बिल्ल पेमेंट सर्विसेस इतनी हैं 20,330 डिपार्टमेंट्स इंटिग्रेटेट दो 65 डिपार्टमेंट ज यूजर रजिस्ट्रेशन जो हैं तक्रीबन आप देख पारें 3.838 करोड जो है इस पर यूजर रजिस्टर हैं और बहुत सारी यूजर को भी इस पर रजिस्टर होनी क्या हो सकता है अगर आप बाकी इसके बारे में जानकारी चाह रहे हैं तो यह यूरल इस पर लिखा आगे बात करते हैं अगला है डिजी लॉकर हम नेक्स्ट सेशन पर डिजी लॉकर का आपको हैंस ओन ट्रेनिंग कराएंगे अभी बेसिकली हमने डिजी लॉकर के बारे में आपको सिर्फ इतनी बात बताना है जो डिजी लॉकर है यह बहुत महत्पूर्ण प्लेस है जहां अपने डॉकिमेंट को डिजीटल फोरमेंट में रख सकते और उनकी जो वैधता है जो उनकी जो ऊथंटिसिटीय है वह बिलकुल फि लॉकिमेंट के बराबर अगर मेरे पास physical document रखे वे हैं तो मुझे डर है कि कहीं वो चूरी ना हो जाएं कहीं वो फट्ना जाएं कहीं मैं आग ना लग जाएं सो बड़ी चिंता रहती है है physical documents की हम उन physical documents को सारे के सारे physical documents गोगत इंपोटेंस के हैं अपना DIGI account बनाए और उस पर इस्टोर कर सकते हैं कैसे करेंगे कैसे डिजी ऐकाउंट बनाएंगे कल की सेशन पर हम आपसे बात करेंगे बहुती मज़दार हैंड ऑन सेशन हमने डिजी लोकर पर रखका है हम डिजी डॉटकर का सेशन मोबाइल कि दिखाएंगे और डिजी लॉकर का सेशन हम लोग कंप्यूटर या लैप्टॉप के मात्यम से कैसे करें यह भी आपको दिखाएंगे मुझे लगता है कि आपको बहुत अच्छा लगेगा और उसके बाद हम सब लोग जितने भी मीटिंग में जुड़े हैं सब लोग अपन सेंटर पॉर जिए बहुत महत्पूर्ट चीज यह बहुत अच्छा पाम कर रहा है क्या क्या इसका रोल है इस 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 अवरॉन है श्यांच ऑटी आपी एक सिंगल सोर्स जियोग्राफिक इंफोमेशन सिस्टम जिए सब्सक्राइब कर रहे हैं आप कर रहे हैं कि कोई काम हुआ नहीं हुआ उसका पेमेंट तब होगा जब आप उसका जीओ टेक फोटोग्राप आप देखा आप इस तरह की बातें सुनते होंगे तब हम पेमेंट करेंगे जो लोग इस तरह की चीजों पर काम करते हैं पहले क्या होता था जब तक फिजिकल फॉर्म में था लोग मिली वकत से बहुत सारे पेमेंट ऐसे रिलीज कर देते हैं जिनका ग्राउंड लेवर पर कोई काम ही नहीं होता था सो दा नेशनल सेंटर फॉर जियो इस वाकिंग फुगुट अबाउट तो मॉनिटर सच फील्ड एक्टिविटीज तमाम सारी चीजों को मॉनिटर करने का यह काम कर रहा हैं जिसके माध्यम से आप कहीं से भी बैठे बैठे यह देख सकते हैं कि जो आपके पास आंकड़ा आकड़े आये हैं वह सच है नहीं है वह उसी लोकेशन पर उस तरह की घटना है हुई है वह काम किया गया है या नहीं किया गया सो आगे बढ़ते हैं मैंने लिखा भी है नंबर आप बेनेफिट्स अकार्ड विद यूज ऑप क्या नेशनल सेंटर फॉर जो इस प्रेट्व देने के लिए इस्टेंट फीडबेक दे सकें ओनलाइन या उपलाइन माध्यम से जो भी सर्विसेज गुवर्मेंट डेपार्ट्मेंट या गुवर्मेंट रिया अन्या लोकल के माध्यम से दी जा रही है दा अब्जेक्टिव आप रैपीड असेस्मेंट सिस्टम इस तो कुछ कमी पाई जाती तो आपकी फीडबेक के आधार पर उनको अपडेट भी किया जा सकें तो यह कह रहा है कि जो आरियस इंटरफेस है यह क्या करता है वा सिटिजन प्रवाइट फीडबेक अबार्ट क्वालिटी ऑप सर्विस जो हम बात कर रहे है जैसे एक्जाम्पिल अ हमने जसे लगाएं के लिए हमने कुछ बताए क्या क्या ँंप्र में यूग सर्विस्ट व कैसे तमाम सारे जो है आपने अगर जानते हो ईश्टिक-ाग्वड सर्विस्टियों यह यह वी गवरणनेंस पार्ट है जिसम आपको जाती पर्मान्द पत्र बनता है आपका यह आपका क्या करते हैं इस्थाई निवास पर्माण पत्र बनता है आय पर्माण पत्र बनते हैं तमाम तरह की जो सेटिफिकेट गवर्ण ऑथरीटी इसू करती है इस आर पार्ट आप आप यहां पर यह सब चीजें एक्जामपिल के लिए हमने लिखी है इन नेशनल डिजिटल लिटरीशी मिशन जो है इसका है साइबर ग्राम यूजना इस इस आरियर सिस्टम के अंदर आता है सो यह तरह की सर्विसेज इस इस मॉडल पर इंटिगेट की गई है दूसरा है प्रोग्राम मैनेजमेंट इंफोमिशन सिस्टम इट जो प्रोग्राम पी-म आई-एस जिसक प्रोग्राम मैनेजमेंट इंफोमिशन सिस्टम इनका पूरा डिटेल अपने पास इस्टोर किये रखता है उपन फोर्ज वह थी बहतरीन प्लेटफॉम है आप जानकर आपको बड़ी है होगी बिसिकली ओफन फोर्ज जो उतेश है होकि हमारा जो गौंन बड़ाम जो कोई ऐप्लिकेशन बनाते हैं वेब बेसे फॉसार्च जो बनाते हैं उसकी सोर्स गॉट को दूसरे विभाग भी इस्तिमाल कर सकते हैं, that is called open force platform, अभी तक क्या होता था कि कोई a department है, कोई a ministry है, उसने कोई एक काम किया, उसी तरह का काम ministry, किसी दूसरी विभाग को, किसी राजी सरकार की दूसरी विभाग को करना है, तो उसको same to same सारा process खुद से नया create करना पड़ा था, तो जो open force platform जब से बना है, तो government विभागों के जो भी software developed होते हैं, उनके code को within government, government to government, exchange किया जा सकता है, अर्था reuse किया जा सकता है, इस project aimed the development of a collaboration platform under the source code open policy, अर्थाथ जो भी software बनाया जाता है, क्योंकि software बनाने के लिए बहुत सारी programming करने होती है, coding करने होती है, उस code को हम लोग easily क्या कर सकता है, access कर सकता है, हम लोग means government bodies की बात्री, not private organizations, ठीक है, so, क्योंकि अगर private organization या किसी ब्यक्ति को भी source code available करा देंगे, so, उसमें जो है data security के बहुत issues create हो सकते हैं, so, within the government, they can access, they can use, they can reuse the code once they have designed, they have developed, this is one of the first of its kind platform from the government organization across the world, कर रहा है, इस तरह का जो initiative है, जो within a government, जो source code को हम लोग access कर सकते हैं, यह पूरे विस्ट में अपने आपने अनोगाए ऐसा कहीं नहीं होता है, यह इसकी specialty है, so, इसके लिए 2015 के मेरे क्यों, हाँ, 2015 में मुझे लगता है कि Ministry of Electronics and Information Technology ने इस तरह का plan किया, और यह बात कहीं कि जो government repositories हैं, या applications हैं, web portals हैं, उनको within government हम लोग reuse कर सकते हैं, remix कर सकते हैं, score को accordingly edit कर सकते हैं, so, these were the things about, you know, e-governance, और अब इतनी सारी बाते हैं, हमने open force के बारे में जानी, तमाम सारी चीज़ जानी, एक छोटा सा part और बचा है, that is learning management system, यह भी एक project है, हमारा e-governance का, जिसमें basically हम लोग क्या करते हैं, कि हम e-governance, जो हमारा application है, उसमें capacity building में एक बड़ा काम है, उसकी tracking, उसकी monitoring, उसका administration, उसकी reporting, यह सब हम learning management system के मातियन से करते हैं, so, जो learning management system है, is part of e-governance, national e-governance plan, so, इसका जो देश है, जो इसका जो vision है, वो है कि to transform India into a digitally empowered society and knowledge economy by the leveraging information technology applications, so, यह कुछ application हमने आपके साथ साजा करें, जिनको हम e-governance के टाइपस भी कह सकते हैं, यह गवरनेंस के टाइपस हमने आपको बताए, वो चार तरह का हमने बताए, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं, frequently used options in MS Word, text editor, यह सब चीजें बहुत ही आसान हैं और आपने करी वी हैं, हम कोशिज करते हैं कि इन चीजों पर basic चीजें हमें क्या-क्या तिहान लखने की हैं, और जब भी आप इस तरह की applications पर काम करते हैं, कहीं-कहीं इसका फाइदा आपको long term में मिलता है, तो मेरे सामने कुछ option में लिखे हुए हैं, यह limited नहीं है, time frame हमें जितना allow करेगा, हम उतनी सारी चीजें आपसे साजा करेंगे, सबसे महतपून चीज है कि हम जो MS Word पर काम करते हैं, अमूमन हर किसी व्यक्तिका, MS Word से जरूर लेना देना है, MS Excel से जरूर लेना देना है, हाँ PowerPoint से बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि हम जब presentation बनाते हैं, तब ही हम लोग करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर आप कह पर आपको जरूर पड़ती है, या तो उसका option answer होगा MS Word या उसका answer होगा Excel, यह दो यह होंगे, तो मैंने यह सोचा कि हम कुछ महतपून चीज हैं, जो हमें MS Word में आनी ही आनी चाहिए, और बहुत बहुत बहुतरी तरीके सानी चाहिए, वो हम आपके साथा करते हैं, तो उस करते हैं कि टेवल कैसे मैनेज की जाए MS Word में, कैसा लोग जो है MS Word के बड़ा सा जो है 20-25-50 पन्नों का बना के मुझे भेज़ जाते हैं, सर इसको ठीक कर दीजी, हमसे होनी दा, इस अब आगे पीछे हो गया, तो उसमें टेवल भी है, उसमें इमेज भी है, तो कैसे यह सब चीजे हम कर सकते हैं, दूसरा, टेक्स्ट अलाइंग्मेंट कैसे किया जा सकता है, अगर हमें टेक्स्ट में ले जाना हो, या राइट में ले जाना हो, या सेंटर में ले जाना हो, क्या करेंगे, पेज लियाओट बहुत महत्वकून चीज है, हम लोग जब भी MS Word पे काम कर हैं, हमें से बहुत कम लोग पेज लियाओट को ध्यान देते हैं, पेज लियाओट अगर आपका खराब है, तो आप समझे कि आपका बहुत कुछ गबड होने वाला है, जब आप प्रिंटिक करने वाले हैं, कभी कुछ आदा रहे जाएगा, कभी आदा ही आएगा, आप दो हम बात करेंगे, और अगला परग्राफ इन इस पर भी बात करेंगे, कुछिस करते हैं, इनका मैं आपको हैंड्स ओन दिखाते हूं, राइट, सो मैं अब यहां से अपना स्क्रीन जो है, शेयर करूंगा, सीधे, MS Word स्क्रीन पर, ताकि आपको वह स्क्रीन देख पाए, ठीक MS Word का एक document बनाया है, उसको हम open करते हैं, ताकि उसमें हमें देर ना हो, उसलिए मैंने कुछ preparation करके रखा हुआ है, यह मैंने MS Word ओपन करा, सो, सर क्या आपको मेरा MS Word का स्क्रीन दिख रहा है, तो, I'll start with, you know, यह मेरे पास MS Word है, इस पर हम बात करेंगे, हाँ, सबसे पहले हमने basic formatting पर बात करने, basic formatting क्या हो सकती, तो, इस पर formatting तो तब ही हो पाएगी, जब हम कुछ text लाएंगे, मेरे पास कुछ text भी मैंने संभाल के रखा है, ताकि मेरे काम आएगा, सो, मैं इसको भी ल रखा हुआ है, कुछ गबड़ आ गया, नहीं बनी वारी तो, कुछ और ही आ गया, सो, लेट्स सी, मैं एक बाद फिर से, ठीक है, मैंने इस पर कुछ जो है, टेक्स टाइप कर दिया, यहों कहें, पेस्ट कर दिया, तो जब भी हम वर्ट पे काम करें, मेरी आपको क्या सरा है, कि हम सबसे पहला काम क्या करें, जो पहला काम है, यहां पर हमने लिखा था, इस सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, इस टैब में मुझे जो दिख रहा है, वो बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, तो मैं इसको कम ज्यादा कर सकता हूं, तीसरा मैं चाहता हूं कि इस डॉक्यूमेंट पे न, मुझे प्रिंटिंग करानी है, मुझे चापना, एप्रिंट करना है, और उसके लिए मुझे कुछ इस स्पेस चीज़ाइं, तो आप देख रहे हैं, जो जो मैं यहां पर बढ़ा रहा हूं, यहां देखिए, उसका रिफ्लेक्शन आ रहा है, आपको दिख पार आगर होगा, तो क्या आपको मेरा पूट चीज़ाइं, गटर पोजिशन कहां से हो सकता है, आप अपने पेज को कहां से बाइंड कर सकता है, आइधर तॉप से, लेटर पैड स्टाइब, और फिर फिर फोन देफॉल्ट मैंने लेफ्ट साइट करा, और मैंने इसको पॉइंट थिरी का जो है, मैंने इसको इस तो यह एक पार्ट था मार्जन का, दूसरा बहुत महत्वपूंट चीज़े है कि कई बार हम लोग जो है, पेपर साइज को ध्यान नहीं देते, बाइड डिफॉल्ट जो हम लोग पेपर यूज करते हैं, डैट इस एफोर, एफोर साइज उसका नाम है, और एफोर साइज क अचानक चेंज होगे, आप साइज दिखा रहा है, साड़े आठ इंची का विर्थ दिखा रहा है, चौदा इंची की हाइड दिखा रहा है, तो किस तरह के पेज पर प्रिंट निकालना है, यू सुड है क्लियर, ऐसा नहीं कि आपने छाप दिया, और फिलिक करके आगे निकलता है, कुछ कट गया, कुछ ज्यादा निकल गया, कुछ बाहर निकल गया उसमें से, बहराल मैं सबसे कॉमन के साथ आगे बढ़ाऊ, जब भी मैं यहाँ चेंज करूँगा, आपको देखा तो चेंज कर में जो है, आपने देखा होगा कि उसका साइज, उसका जो वहा पर पहले से कुछ एंटर है, हम लोग क्या करते हैं, हमारी सबसे बड़ी मिस्टेक क्या होती है, मुझे टेक्स के बीच में गयाप जई है, तो मैं क्या करूंगा न यहाँ पर, कि यह बहुत गलत बात है मैंने पीछे कहीं लिखा भूआ भी है कि जब आप ऐसे काम करते हैं तो यह यह अनिस्किल्ड वर्कर की कहानी है इस यह यह पता लगाता कि आपने कितने स्पेस और कितने करें यह देखें मुझे के बीजम थोड़ा से साइज बड़ा करता है तो आपको देखेगा जब मैं साइज बड़ा करूंगा इस पेस आपको डमी और टक्स के बीच में इस पेस यह था तो आपने क्या करा यह लगा दिए अब मैं जो ही इसको परग्राफ मार्व कुझ में इंटर था उसके पिक्वेस्ट कि हम कभी एक से जदा एंटर ट्रेस्ट न करें और कभी एक से ज़दा इसके बीच earlier प्रशान हो जाएंगी बहुत परशान क्योंकि यह आपसे सही होने वाला नहीं है हमारे बहुत सारे सांथी क्या करते हैं एमेश वर्ट तैयार करा सब कुछ बनाया उसके बाद से उसको इनों फॉर्मेट करने के लिए किसी तीसरे आत्मे को दे दिया उससे क्या होगा उस आदमी के बारे में कुछ पता ही नहीं है आपको आपको फॉर्मेटिक काम थोड़ी इस नौट वर्क या सम बेसिक इसकिल्स पॉइंट छोड़ी बात हैं जैसे मुझे चाहिए कि मैं इसको जो है पहला काम है यह वाला टेक्स मेरा राइट माना सी तो मैं क्या करा आप इस पेस आइधर टैप यह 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 दोनुं गलत सरी है हमें क्या करना चाहिए जहां मैंने एस प्रेस करा मैंने पराग्राफ मार कौन करा तो वहां डॉट आये हैं ज्यादा मैं इसको नहीं करूँए डिलिट करा मैं इसको चाहरा हो और एक टेक्स कर लाइंग म शुक्त में अब ले जाना चाहां चाहरें यह वहाँ जरत नुए मैंने प्राइड्रा मार को ऑप करते हैं थो कि यह हैंडिंग टॉप सेंटर माघेए चाहरें राइट माघे मैंने क्या करा दूट्ट करा और इसको किया इसको और सुंदर लगा अब आप चाहिए इसके बीच में इसके बीच इसका जो इसका जो इनके बीच करते हैं आप यह इसके बीच का संगर सेटिंग्यें लोग इसको दरूकर करते है यह सारे काम करने के लिए आपका टेक्स सबसे पहले काम में करता हूं इस पेसिंग और आफ्टर पैरग्राफ की स्पेसिंग अब पैरग्राफ तो तब समझ में आएगा जब आपको पता होगा कि दोनों का बड़ा नहीं मैं फिर से परग्राफ में गया मैंने कहा मेरे बीफोर में जीरो और मैंने का जो लाइन के बीच में गयत है आपको एंटर देना पड़ा है लाइन के बीच में डिफरेंस करने के लिए वह सिंगल लाइन होना चाहिए अब आपको अच्छा नहीं लग रहा है अब क्या करते हैं अब आप हम देखते हैं कि हमने पैरेग्राफ सही जगह एंटर किया हुआ है तो हमें कैसे पता लगए कि आपने कहां कहां परेग्राफ चेंज करें आप पर माकृष करहा है यहां हमने नहीं करेंगे सब्सक्राइब करता हूं सारह सब्सक्राइब अब फिर से पर परेग्राफ के बारा का बारा का चाहिए और पराग्राफ से पहले 6 पॉइंट का अगर आप हाथ से टाइप करना चाहते है आपने का सब 10 का यहां चाहिए और बारा का यहां चाहिए क्लिक ओके आप यह चाह रहे थे न ऐसा काम करने के लिए हम क्या करते हैं जो बहुत ही बैड है इसलिए मेरा मन था हो सकता है बहुत साइब लोगों को यह पसंद नहीं आ आप इन चीजों को अपने वर्क स्टाइल में हैविट में लाएं और आप एमेस वर्ट और एक्सल दू ऐसे टूल है जो ऐसे प्लेटफॉम है जिन पर आप जितना बहतर से बहतर चाहें बहुत सारे ऑप्शन हैं जो हमें नहीं आते हैं और जिसको जानते उसको इसको इस्ते आप आप चाहें यह बहुत महत्वपूर्ण आप्लिकेशन से दिजब्सकिल्स बहुत महत्वपूर्ण तूल है नेक्स्ट आपने यह थीदू थेक हुए हमें लाइन की बीच में इसमें चाहिए या या सब में चाहिए बाइदर बड़िवह मुझे पहले-वाले-प्रग् से थोड़ा ज्यादा का देखिए क्लिक अब इससे ज्यादा आप क्या लेंगे आप गलती होगी इसका आप्शन सौर्ट आप्शन यहां पर भी आता है सी इसमें भी कुछ आप्शन है देखिए वन पॉइंट वन फाइब वन पॉइंट वा फाइब टू सम्थिंग लाइक देखिए मैंने का मुझे ऐसे करना थोड़ा सब्सक्राइब बात करते हैं यह तो एक पार था आपने का सर इसको नहीं दो कॉलम में चेंज करना है दो कॉलम में लेकिन लास्ट के कुछ नहीं करना है यह बहुत जरूरी है चलो इसको भी आपने डेलाइन का गयब दे दिया इसके बाद का जो टेक्स है यहां से वह अगले पेज पर आ जाए तो मैं क्या करूंगा एक हम लोग तो यह करते हैं तरीका तो यह माल पास क्या करना मैंने आपने देखा एंटर गलत तरीक है हमने आप से क्या कहा था हम है जब भी क्या करना हो पैरग्राफ एंटर प्रेस करना एक से ज्यादा नहीं करना आप क्या चाहरे है कि वैर डज इट कम फ्रॉम इसको आपने नए पेज पर ले जाना है तो एक एक पर पेजब्रेक करेंगे ठीक है पेजब्रिक का जो सौटकुट है कंट्रोल एंटर जहां पर आपका माउस का क्लिक है माउस का करसर है वहां से अलग हो जाएगा यहां रहा है चिल्ट क्या नेक्स्ट पीज पह रहे पिरेक पेजब्रेक था डैटीजब्रेक मैं पेजब्रेक कालम perse principle inいきます Collection करा आप फिर से का उनीक मैं पर कॉलंड गोंड कर दिखातर पूर scars में आपने क्यां पर क्या निश्यक्त निश्यक्लेश्य सब्सक्राइब तो नहीं कि मुझे आपको बतानी है इसलिए मैं ये सब करके दिकाए रहा हूं मैं ये चाहता हूं कि कि जो मेरा पहला वाला यह पाट है यह लेखे ुश असे कॉलं में कैसे बांगा आप कैसे कॉलम में जीनच करेंगे बबुनिकार धी यहांपर कॉलम दियार्प कितने कॉलम में बनाना है यह औक सिंब करें 흤 आपने नहीं और टू कॉलम की बीच में गैप कितना होगा यहां पर आपको मेंशन होके आ रहा है पहले से फुला साम में इसको नीची लेकर के चेंज कर रहा हूं यह आप कम ज्यादा भी कर सकते हैं यह मैंने कम कर दिया ठीक है मुझे कुछ करना पड़ा नहीं आप देखिए नीची चलत सेक्षन बरेक का मतलब है कि आपने काम है जो सैट उब टेजेज में सेट कर दिया तो सब कॉमन लेकिन हमने ग्रूपिंग कर दी पर पर बैटर मैनेज़मेंट इन तो क्या गरा हमने वहां पर अगर पेज ब्रेक करता बाइद विए पूरा का पूरा जीतना इसमें डॉकुमेंट दिख रहा है यह दो कॉलम में करमट हो हो एक और चीज करता हूँ मैं और चाहरा हो। और सबस्क्राइब सामने मैं इस पुरु टैक्स्ट को को क्पी कर रहा हूं array आप में चाहरा हूं टेक सब्सक्राइब कर लोगे है यहां से यहां ने भी सारा कर दिया इसको आगला जो पार्ट है आपको धिर पेज कौन से में हूं में यह सबस्केज वन है यहां दिख रहुगा चार पेड़े तो तु को तू पर जोही पहुंसता हूं मुझे चाहिए कि पेज twenties कालरफun करता हों रैट आकमी में कुछ कर दिया इसके background में मैंने कुछ color लगा दिया पुरी पट्टी की तरह से इसमें color लगने वाला है इस text में यह लगा दिया वाने इसमें color लगा दिया ठीक है तो इसका size भी बढ़ा देते हैं मैं चाहरा हूं कि यह वाला जो है पार्ट वह किसमा आ जाया अब अब क्या करूंगा फिर से मैं वही चीज करूंगा यहां जाओंगा मैं लियाउट में जाओंगा पहले काम क्या करूंगा ब्रेक क्या section अलग grouping करना अलग setting करने हैं नए section में चलेगे देखिए section ब्रेक हुआ नि हुआ पैरग्राफ मार्क आओन किजिए और यह देखें लिखा रहा section गुड़ अब यहां पर एक extra यूनो मेरे पास क्या आ गया है क्या आ गया था एंटर हटा तिया मैं इसको डिलीट कर दिया अब मैं यह चाहता हूं कि यह वाला जो पैज है यह वाला पेज नमबर फ्री यह कैसे हो जाए लैंड स्केप हो जाए कैसे चेंज होगा लेट में यह उरिंटिशन क्या लैंड इसकेप सी यह बेसिक चीजें तो हमें सीखनी है द दूसरा वाला पेज सिंगल कॉलम स्टाइल में है पोटेट है तीसरा वाला पेज सिंगल कॉलम है मगर लैंड इसकेप हो गया सो डैट इस कॉल्ट टेक्स्ट फॉर्मेटिंग तो मुख्य चीजे मैं आपको बता दी अच्छा एक और चीज मुझे आपको बतानी है जो यह प्रेस ऑनली वन्स इस्पेस एंड परग्राफ सिर्फ एक बार अब मैंने इसको सेलेक्ट करा मैं यह चाहरा हूं इन जो इस परग्राफ में वर्ट सेंगी बीच में ज्यादा जगह आज ज़्याद़ इसके क्या करेंगे हम हमार पस क्या आप्शन हो सकता है बताए आप आप भी सुचिए हम क्या कर सकता है कुछ है मार पास एक जबाप करेक्टर स्पेसिंग भी होती है इन करेक्टर के पीच में ज्यादा इस पीस आज़ा देखा आपने लेट्स चेक यह देखिए यह आ रहा है ना करेक्टर स्पेसिंग अभी क्या रहा है नॉमल हम इसको थोड़ा से एक्स एक्सपेंड कर देते हैं कितने यहां पर आ रहा कितनी से सम्थिंग मैं ऐसा कुछ कर देंदे कि आप कुछ चेन देखेगा बढ़के कभी कभी आपको इसा टेक्स इसको ठीक है कि का करेंगे हमें हुझा यह समझ मार फेक हम इसकों ठीक कैसे करेंगे हमाद पास कुस तरीका है ठीक करने का कि चलते हैं कहां जाएंगे फोई जेक होने मैं विक्षम में उसम्ð और इसको नॲो नॉम्मल कर देगा कि आउसका ओके कर दीजिए कि आइधिंक सो यह ठीक हो जाएगा कि देखिए जैसा तो ऐसे हो दो फिर से चलते हैं कहां पर पॉंट्स में ठीक है अब हम क्या करने वाले हैं कि इसको थोड़ा से बढ़ा देते हैं कि खीज दिया उसमें जो हंडिट परसेंट का वोड़ था उसको थोड़ा सा क्या कर दिया लॉंगर कर दिया उसका देख आप ऐसा बढ़ गी जबकि साइज ने बढ़िए अभी ट्वैल पर दिखा रहा है तो यह छोड़ी छोड़ी चीजे हैं जो हमारे इसके पार्ट में का मैं आप से बात करी अब एक चीज रहेगी हमारा क्या एड़्जेस्ट इमेज इन बिट्वीन टेक्स्ट आप परग्राफ भी मैंने बता है आप मुझे को इमेज चाहिए मैं इमेज लेकि आता हूं मेरे पास तीन इमेज है मैं दो इमेज लेकि आया और मैंने यहां पर कही इमेज पिस्ट कर गए देखो क्या हाल होने वाला इमेज है सब होच-पोच हो गया हाव और हाव आई विल मैनेज इस डॉक्यमेंट राइट नाव पता नी कौन टेक्स कहां से लेगा कुछ पता नी लग पारा मझे सब आगे पीछ तो आप क्या करना से यह सबसे पहले काम ह इसमेज का Smash प्तरा है, YOUR digest को इस इकी सबसे में लेक्ट करता है नहींठT का मंदब क्या मुझे पहले इसको छोटा करते हैं जब आप इसको कंट्रोल के साथ इसके कॉर्णर से जब एरो आएंगे शौट करेंगे तो यह प्रपोर्शनेट जो है छोटा होगा देखिए मैंने छोटा सा कर गया है इसको अब ऐसे दूसरी में इसको सेलेक्ट कीजिए इसको मैंने कहा टॉप मैं आ सकते हैं अब आप देखिए दोनों में क्या डिफ्रेंस है सी पहला वाला मैंने सेलेक्ट किया था रैप टेक्स्ट किया था यह कितनी आसानी से इमेज मूव हो लिए जहां आप चाहें वहां एजस्ट कर लेगी लुक एट आपको दिख रहा होगा मुझे ऐसा रगता जे ए अब इसकी बात करें इसकी मैंने सेटिंग में कुछ अलग किया था जहां पर शीरेघर टेक्स करते यहां पर इमेज है उससे बिल्कुल टाइटली टेक्स्ट मिला रहे जब तक इमेज को भल अपना करें इसक्वाइर का मदब जिरूरी नहीं हो सकती है तो उसके स्क्वाइर के बराबर ही वह जगह हटा दे उसमें टेक्स ना आए बांकि जगह टेक्स आए देखिए इसमें इमेज को थोड़ा चोटा करते हैं आपको लगारा कि जैसे मैं यह चाहरा हूं कि इस इमेज को इसमें से बीच वाला जो फूर्ट है वही दिखे बांकि yeah, यह तो छोटे की तरफ पर जाए यह बड़ा कीजीए तो क्या होगा ईमेज की कुवलिटी मित में मैं खराब नहीं होगी में अब मैं चाहरा हूं की इसमेज को थोड़ा क्रॉप कर दिया तकर क्रॉप का उपriction देखिए मैं इसको क्या करने हमें हमानी चाहिए यह देखें कितना थे लिगको बॉंडर देना चाहरہ हैं इस पर कीजिए यहां पर ह सल्सक्त अब और यह वाप्शिन आ जाता है आप आगे पढ़ते हैं इसमें हम बात करने वाले हैं किसकी हम बात करने वाले हैं टेबल की जो आपके लिए बड़ा क्रिटिकल इश्यू है हमें इसा से मैं चाहता हूं कि टेबल आपके लिए बहुत आसान हो जाए किसी सवाल पूछा है किसी सर्चन ने सर हाव वी केन गिव डबल इस्पेस आफ्टर एवरी एवरी वन कंप्लीट वर्ड विदाओ टाइपिंग इस्पेस टैब अगें ऑगें प्देरे अंगें किया आप ऐसा पूछना चाहरें कि हम हर के दो इस पेस कैसे पहली बात तो पीरिया जी ने सब्रसाट कर पि बातों मैं आप से एक बात यह कहना चाहूंगा कि हम दो इस पेस देना ही गलत है हम दो इस नहीं दियो सकते हमाय कि एक हम यह राप्ट हम यहां पता हम दो आंकर क्यों मुझे ना मुझे इनकी बीच में जगह चीए तो मेरे पास ऑप्शन क्या है कि पेरगराफ से हम क्या करें सेटिंग करें किया आप्टर और विफोर का हां लाइन स्पेसिंग के लिए इसमें जगह है आप लाइन इस पेसिंग मैं ने करके दिखाया अगर अगर ऐसा लगता कि दो इस पेस की जुरूत है तो मुझे लगता ऑप्शन भी होना चीज़ आइधिंक फिर आपको लगता मु कि देखेगा इसका जो grammar है ना वो भी इसको करता है कि उसके मार के दिखा रहा है आप इसको सिंगल से पसकी साथ लिए तो एसा मेरा अंसर अगर आपको लगता है नहीं मुझे दो ही देने तो आपको तीजिजिया ओड़ करें दो चलो आगे बढ़ते हैं उम्मिद है कि आपको जबाब मिल गया होगा अब मशी डेटा रखा पहले से आप देखिए ये टेवल किया हो रहा है आधा बाहर जा रहा है ठीक है आधा पता ने की adalah चैपर कि घर का यहां तो सबसे पहले में मैंने इस पर अब करशर क्रसर भाफ किया तो मजे देखना लगएंगे पता लग रहा क्या करूं और मैं इसके और टीजिए आप कम से कम मुझे पता गए टेबल है बहुत बड़ा टेबल यह हैंडलर आपको देखेगा उसमें दिख नहीं रहा था इस पर किलिक करते हैं पूरी टेबल एक साथ हो जाती है अब पहला काम मुझे क्या करना है इसको विधिन डॉक्यमेंट लाना है एडिटेबल डॉक्यमेंट जो हमारा है सो मेरा जो डॉक्यमेंट है वो उसका एडिटेबल एरिया यहां से हो करके यहां तक जाता है इससे बाहर का जो होगा इस पर नहीं होगा हो एडिटेबल इतना है ठीक हो गया एक बार दूसरा अब आप कहेंगे सर यह तो पुरा तूड़ गया सब आगे विशी चले गया ठीक के टेबल स्लेक्ट है टेबल स्लेक्ट बाद से आप जाए यह सेल मार्जन सेल मार्जन में इसको बिल्कुल कम कर दे रहा हूं मैंने पॉइंट टू या पॉइंट थी में कर दिया इतना स्पेस हमारा बचेगा ठीक हो गया तीसरा उप्शन यह है कि अब आप देखने कोई यह तो मुझे मार्क देखे उसका नीदिख भी मार्क यह दिखा किजिए मैंने पहला काम कर आप इसको सेंटरल कर देखो इसमें मेरे पास चैनल नौ अलाइंग्मेंट नेकिए यह वर्टिकल दून तरगे से करने बालगे मुझे प्लैन करना कि मेरा कैसे अभी मुझे लगणा तरॉपर है अभी प्रोपर मैनेज्ञ नियुक्त अब अब आप देखते हैं कि जैसे इन्लमेंठ अगर आउलमेंट का फिसका सकते अगर हमारा नीचे च्छोटे कोड है तो हमने थोड़ा सा और कम कर लिए मोबाइल वन में होंगे अहिके तो ऐसे ही अगये लगता है कि एमेल वाले को हम थोड़ा सा और साथ कर सकते हैं इसको कुछ गलती दिखा रहा है तो यह मेरे पास टेबल है अब यह है कि मैं यह चाहरा हूं कि कि यह जो टेबल है इस पे एक रो और चाहिए मुझे इस से उपर ताकि मैं इसमें हेडिंग लिख सकूंँ आपको जहां भी रोच आप अपने माउस मैंने माउस का करसर हैं रखा लियाउट में जाईए यहां पर सारे ऑप्शन आपको यह क्या एक नई रो आगे एक और चाह सब्सक्राइब वन पॉइंट वन अब मैं इसमें कुछ टाइटल लिख दूँगा संब्सक्राइब इस्टूडेंट डेटा अब आपको ऐसा लगता है कि सरे गलती से आ गयी ज्यादा यह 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 तो हमसे गलती हो गई सब्सक्राइब आप चाहते हैं सब्सक्राइब आप चाहते हैं इसके बाद से इसमें एक और कॉलम चाहिए इसमें में सीरियल नंबर डाल सकते हैं जब आप चीजों को रो मर्ज कर दें तब आपको नया इलिमेंट इंसर्ट करने में दिक्कत हो सकती है देखें कि आप परेशानी हुई उसने इसको पुरा अलग कर लिए तो आपको यह दूबारा दो सेगें टाइम फिर से यह काम करना पड़ेगा मुझे फिर से उसकी बदला हो आई तो यह थोड़ा से ध्यान रखना जब तक आपने मर्ज नहीं कर रहा है मैं इसका नाम रग आपने का सर मुझे दस तक का तो चाहिए दस के बाद से नीच जिए वन तो फिरी पॉर फाइप सिक्स सेवन एट नाइन अब टैन की बाद से आपको नई टेबल से अब क्या करें टेबल अलग कैसे होगी कोई परशान उनकी जुरुत नहीं है आप यहां पर जाए जहां प आप चाहने के सार में यह डेटा कहां से लाए जनरली हम यह स्टेंडर्ड फॉर्मेट है इसके नीचे सोर्स लिखते है मैंने इसको फिर से मर्ज कर दिया मैं लिए सोर्स आप लिग दीजिए यूओ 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 एस दो हजार इकीस यह सोर्स है हमारा उत्राखंड उपर इंवर्स्टी का यह हमने लिग दिया बाइदर अब आप इसको फॉर्मेट कैसे कर रहा है यह सेंटर आ रहा है यह ऐसा कर दिजिए या लेक्ट कर आप नहीं यह ठीक नहीं लग रहा है इसको अब फिर से टेबल में समझ से आगे इसके पास आपको हेडलाइन लेकनी इसकी तो वही रोव इंसर्ट कर दीजिए ठीक है अब आप करें इस टेबल को ना मुझे मूव करना है मैं इसको मुव करके दूसरी जिगर ले जाता हूँ देखना यह मूब नहीं करना है आप टेबल को सेलेक्ट कीजिए राइट के लिए कीजिए प्रॉपर्टीज में जाईए देखिए दिखा रहा है आप टेबल को नन एरांड में रहेंगे या नन में रहेंगे देखिए जहां पर आपके टेबल आएगी उसके आज-पास टेक्सट आ सकता है इस सिंबल से आपको पता लग रहा हो देखिए और मनतलब है कि जहां टेबल होगी वहां कहीं भी टेक्स ही नहीं आगा टेबल या तो लेफ्ट हमोगी या तो सेंडर मोगी और राइट होगी जीज़े चूटा-चूटा करके हमें सीखने की में इसको पोजी सिनींग में अराउंड कर दिया आप अगर मैं इस में से कुछ चीजें डिलीट करता हूं लेखिए हां मैं चाहर हूं कि यह जो है दो चीजे में डिलीट कर दी सेलेक्ट लेयाँट में जाये या तो आप बैकस्वेश द अब मेरा जो है इसका कर देखता हूं कि क्यों होड़ी थी क्यों कि हमने इसको मार्ज कर दिया था है यह तो मैं इसको करता हुँ आप मुझे इसको भूलेट करती है इसका तरीका यह है कि आपको ठोड़ा सा परीड़ कि अब मैं कितनी आसानी से इनको दीट कर सकता हूं मैं तीन कॉलम डीट करना चाहिए और मुझे कोई दिक्कत नहीं है या तो पैकिस्पेस नहीं दबाएंगे तो आप यहां पर जाके के डिली कॉलम कर दीजिए ठीक है वह उसके सांद मर्ज इसलिए हो जा रहा है चुकि नीचे से जो टेबल में पास अल्रेडी रखी हुए इसलिए वो मिक्स हो जा रहे हैं अभी में इस टेबल को हटा दूं बाइद वे थोड़े के लिए में इस टेबल में पास एकी टेबल है आपर तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूं कि बड़ी टेबल है वो उपर आ जा लिए मैंने हटा दिया पर टेबल को इंटायर जो डेट सी ठेक है तो इस तरीके से देशे मैं इसकी मोबाइल वाले जो कॉलम में बाइद भी हटाना चाहाँ है अब मैं इसको मैंने कैसे कर सकता हूं मैं टेक्स्ट आपके लिए कुछ लेके आता हूं और में पार टेक्स पड़ा है कुछ जो लुक एट टेक्स पेस्ट करता हूं यह हम आपसे कह रहे थे अगर मैं इसी टेबल को स्लेक्ट करूं राइट के लिए प्रॉपर्टी और नन कर रहें तो यह टेक्स को हटा ले जा सकते हैं यह तो यह जो हम मैंनेज आपको करने हो करें देकि मुझे भी तिक्षा आई मुझे इसका यह हटाना पड़ा तो जब भी आपको टेबल पे जो है कॉलम डिलीट करने है रूम में तो आपको परशान करेंगे तो मैं फिर से क्या करता हूं फिर से मुझे मेजर रगता है टेबल फाइनल हो गया है यह करा इसको मर्ज सेल करा और इसको पूर और पूर इ हटा दिया है फिर से मुझे लगता है यह फाइनल हो गया है लेट सी यह करा मर्ज सेल करा जो भी लिखना है सोर्स होटेवर इस टेक्स को आप जैसे जहां सजा देजिए तो यह कुछ कुछ चीज़ें थी कि समय बहुत सेमित है सब चीज़ें नहीं की जा सकती है मैं च्छोटा सा डेमो एक्सल में आपको देना चाहता हूं उमीद है कि यह चीज़ें आपकी काम के रहे होंगे ऐसा मेरा मानना है इमेल भी आप मुझे कर सकते हैं इसमें लिखा हूँ है मैं इसको बंद करता हूं इस्टॉप शेरिंग और दुबारा से हम अपने किस पे चलते हैं अपने पावर पॉइंट पे चलते हैं अगे अगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट जो हमारा सेशन है उसमें मैंने कुछ टि लिखे हैं आप इनको चरूर में सब्सक्राइब करते हैं एक से ज्यादा स्पेस की नहीं दबाएंगे इक यू नीड मोर स्पेस बिट्वीन वार्ट्स देन यूव अनदर ऑप्शन दूसरा है दूनाट प्रेस एंटर की मोर देन वांस इफ यू नीड मोर स्पेस बिट्व सबसे पहले जब आप कुछ करना चाहते हैं डॉकिमेंट में सेटप कीजिए अपनी फाइल को सेप कीजिए तब आगे की एक्टिविटी कीजिए तीसरा नो यूज ऑफ पैरग्राफ मार्क का भी इस्तेमाल करेंगे आने वाले समय आगे बढ़ते हैं अगर कुछ सवाल हो रहे हों तो मैं स्टॉप कर दूँगा आप मुझे पता दीजिए नहीं तो बहुत मज़ेदार सेशन है एक्सल का बेसिक हैंड्स ओन जो है एक्सल पर हम क्या क्या करेंगे और मैंने बहुत बहुत इंट्रस्टिंग जो है आपको एक वह भी दे रखा है लिंक बलकि मैं चैट बॉक्स में पेस्ट करने वाला हूं बहुत जल्दी इसको अब जरूर यूज कीजिएगा आप एक्सल से हमेशा घबराते अगर हैं तो आपको बहुत आनन्द आएगा जब आप इसको एक्सल में यूज करेंगे इसमें बहुत ही इजी लैंग्विज में बहुत सारे इक्जाइमपल्स दे रखें मेरे सारे पाटी सेमेंट से रिक्वेस्टर इफ वांट टू बिकम मास्टर इन एक्सल आप बहुत अच्छा कमांड एक्सल में चाहरे हैं तो मैं लीजी आपके चैट बॉक्स पर लेकिया इसको और स्टॉप शेरिंग करते हैं यह कुछ चीज दो हैं उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं मैं इसको स्टॉप शेरिंग कर रहा हूं अब आपको मैं एक्सल पर ले चलूँगा जहां पर मैंने आपके लिए कुछ प्रिपेर करके रखा है और इससे पहले में आपके चैट बॉक्स में यह प्रेस कर रहा हूं आपको इसको भीज़ देना चाहिए इसको भीज़ देना चाहिए आपके वाट्सेप ग्रूप में आई डिड़ इट से जरूर आप इसको यूज करें और मैं आपको एक्सल का एक्जैंपल्स जो है भीज रहा हूं और उसके सांसांती एक और बहुत महत्वन रिसूर्स मेरे पास है जो मैं आपको भीजने वाला हूं कि आप उसका लाब उठा सकें और देख सकें किस तरीके से टेटा को एक्सल के माध्यम से अनलाइज कर सकते हैं हम चलते हैं छोड़ा सो मुझे फाइल ठोड़ने में टाइम लग रहा है क्योंकि यह चीज़ें भी बहुत चलूरी हैं जिससे हम यह समझ पाएंगे कि हम किस प्रकार यह मैं लेक्या आया आपके लिए और मैंने यहां पर इसको पीस्ट कर दिया सो लेट्स स्टार्ट मेरे पास एक्सल का एक वाक्षीट है इसके अवाज के लिए पूछ रहा था वाज आरी करके अहां सर आ ठीक है ठीक है इसके बहुत जादा हम क्याने हैं इसको हम क्या बोलते हैं इस का नाम होता है जिसको हम सेल नेम कहते हैं वह यह इंटिफाई होता है इसका पर इंट्रसेक्ट करता है उसको हम कहते हैं हर सेल का एक नाम होता है इसमें पहला नाम का होता है दूसरा नाम रूख आ है सब्सक्राइब इस नाम जाएगा ओट्वेल्ध को या This is क्याइब लोग परिशान होते हैं यहां पर मूख कीजिए साइज बड़ा होगया और पर मुव कीजिए च्छोटा हो गया ऐसे रो के साथ यहां पर मुव कीजिए रो का हाइट जो है बढ़ गया कम कर देंगे कम हो जाएगा अब सबसे पहला काम है प्रिंट करना मेरे पास आपको दिख रहा है यहां पर अगर मैं इसको हटाओं थोरा से मेरे पास यह तक मैंने क अब मुझे कैसे पता लगए क्या आपको देख रहा क्या मेरा पूरा प्रिंट आ रहा है क्या आरा है किसी सज्जन का कुछ कमेंट वॉंडर्फू सेशन सार थैंक यू थैंक्यू वेरी मच तीवारी जी थैंक्यू वेरी मच अब आप देखे कि मेरे पास अब मैंने कहा था जे तक सेशन है देखिए यहां पर तो आया नहीं जे तक या तो ए अगर यह है बी है सी है डी है इमें खतम हो गया सो मुझे कैसे पता लगेगा कि मेरा कितना टैक्स यह गड़बड हम एक्सल में करते हैं सो प्लीज बी केरफूल अबॉट इट देखिए पहले आपको पता हुना चाहिए कि आपका लास्ट कॉलम जो प्रिंट होने वाला में सो कैंसल कर रहा हूं आपस गया बैए की प्रिंट कमांड इसका ना प्रिवीय देखिए है यहां पर आता है प्रिवीर देखने का प्रिंट प्रिवियो आता है जाए चैसे आहलं यहारा यहां टू आपको पता होना चाहिए कि हम क्या करने वाला हैं अ अब यह कई तुम क्या से सारी सेटिंग आपको चेक करने हैं पहला काम आप मैं आपको अगर लग रहा है कुछ कट सकता है तो आप इसको नेरो कर दीजिए पहला काम मैंने अब मैं क्या करूं कि यह कम हो जाए अब मैं पेज सेट पर चलता हूं देखिए मैं आपको लग रहा है कि मेरी सीट सेयारी अभी गबड़ आ रही है तो अब यहां पर हमें क्या करना है हमें Monster कि कुछ इसकी मार्जें करते हुए सेटिति कर दया तो अब हम क्या करते हैं इसके जो मार्जयन सेटिंग है न उसको हाथ से रहा है क्या होता है थोड़ा खिसपा नहीं आपको और ज्यादा बढ़ाना है कि करना है कि जब आपको ऐसा लग रहा है कि यह प्रिंट नहीं हो पारा है यह पाहल जा रहा है इसको आप कम ज्यादा कर सकते हैं यह नहीं आ पार रहा है अगर उसको हंड़ेट परसेंट ही यह प्रेंट होगी चोटा हो गया प्रेंट हो पहला काम दूसरा काम एक और चीज दिखाता हूं यह तो सिंपल था मैंने जाके स्लेक्ट कर दिया प्रिंट करने हो चले अब अब समस्य है कि सर्थ आपके पास हो सकता है क्या हो आपके पास बहुत बड़ी साइज की क्या हो ज्यादा हो लेंकि आप कुछ ही प इतना ही प्रिंट करना चाहेर है अब जाएए प्रिंट में आ रहा पिजिए यहां पर option आता है जगह पर कहीं पर ध быть option आ रहा है प क्यारा कुश ऑपिसीन दिखें आपको प्णने मा ए प्रिंट एकतीव शीट काँव प्रिंट स्लेक्शन यह तो यह चीजें जब तक हमें नहीं आएंगी तो हमें दिक्कर होगी यह कौन सा कटेंग काम है अब हो सकता है हमारा ओटेक पीज में भी आ जाए देखो आगे अगर कहीं कट रहा है तो हम फिस चेक कर लेते हैं हमारा 90% स्केल को गड़ेगा 100 करके देखें कितना कट रहा है लस्त हंडी इंड Judis virus इसका में समर्ण criteria करते हैं के आगे अब चाहरे है कि थूदा से उपर से जगह बचा देखें पर से तो हम क्लेरे जो टौप है जीरो परदेंगे आगे नहीं चाहिए बढ़के आ गया लुक अब यह सेंटर पे नहीं आ रहा है तो आपको लगता सब यहां से बढ़ा सकते हैं कैसे बढ़ाएंगे वहीं जाना पड़ेगा फिर से पेज सेट अप में कहां था मार्जन में थूर असा बढ़ा देजिए काट गया बाहर चली ने बढ़ताए बाहर चली जा रहा लाना देखा आपने है में जिस्टाल चीजे है अपको किया बतानी है कैसे हट इसे करेंगे तो इसमें नहीं आएंगी तो सबसे पहले जब आप चाहरहे हैं हम प्रिंट करें यह कि पर पर सागे बढ़ता है कि आप लब जादा समय नहीं स्कूर्ट करने का क्योंकि आप लंच के लिए पूइट कर रहे हुंए अब आदा है फिल्टर आप उसक नहीं चाहूंगा और बेहतरी तरीक सी कहा है आपने पहली वाले लोगों को सब्सक्राइब कर लिए अब चलते हैं हम कहांपर डेटा में डेटा में के लिए किसी टेस्ट में दस में से तस हैं देखे मेरा क्लास टेस्ट था पार्थ गुपता ऐसे हैं पार्थ नाम के लोग बहुत होस्यार होते हैं देखे वो कक्षा आठ में पढ़ते हैं उनका 10 में से 10 मांक्स आएं ठीक है देखिए सो कितना मज़िदार है फिल्टरिंग सिस्टम अब मुझे यह देखना है अभी और चेंज करते हैं इसमें बाई कलर भी हमें करना था तो मैंने नहीं कर रहा है अभी जो हमने प्रिपेर किया उसी को सो करते हैं तो जल्दी होगी दागे आपको दूसरा जो पार्ट है वह है श सुर्टिंग इसके अपॉर्टिंग करना है क्या है यह एक समस्या यह है कि मुझे हाट आना पड़ेगा पहले अन्मर्ज करना पर लेट सी एल्टीलीट फरस्टेट है क्या होता है कोई बाद में जो चलो मैं इसके अकॉर्डिंग वे है तो सॉट करता हूं एक अगर यह पर चाहिए अगर यह क्या रहा है कि एफ के वाडिंग में सॉट करती है कि सेल वेल्यू सेल कलर फॉंट कलर इतनी कंडिशनल इतनी चीज़े हैं हम जनली सेल वैल्यू पर जाता है बोल जाता है माकी तो अभी कलर तो मेरे नहीं करा है उस पर मैंगा लार्जेस्ट विस्मॉलस्ट हो जाए इसके नमबर कितने माक ज्यादा है पूरी रो सौट होती है किसी एक बच्चे ने मुझसे पूछा था कि सर सौट करने पर बागी तो रिकॉर्ड मिस्मैश हो जाएगा ऐसा नहीं है आप इसके अकॉर्ड निए अगला हमने आपको बात करी है अब हम कुछ फॉर्मूला आपको दिखाते हैं जो हम आपके लिए प्रैक्टिस करके और आपको दिखेंगे अब यह मेरे पास डेटा है आपको दिख पा रहा हूँ थोड़ा से सबढ़ा कर देता हूं यह तरीकी का माक्शीट है जिसमें कि सबसे पहले मैंने आपको यहां पर शेर किया था है आपको घ्यान होगा एक्सल में आपको कुछ फंक्शन्स यूज करना सब्सक्राइब अग्सल इस प्रिट फोर डेटा अनलेसर बहुत सारे सीचर से पहला मैंने आपको दिखा है सब्सक्राइब कर दिखा है और वैफित करा है हुमने निखा है sum क्ल सिट्सनट में यह पूरा रएक्षाम और यह यहां से यहां तक का जो जोड़ है जो सम है टोटल है वो इतना है दूसरा एक फंक्शन होता है सायद आपनी जोग में से बहुत सारे लोग उने यूज नहीं किया होगा डैट इस पॉल सम इप का मतलब है कि हमने जोड़ना तो है मगर कुछ कंडिशन के साथ जोड़ना है सी मैंने यूज किया है यहां पर आपको कंडिशन देख रही होगी देखिए मैंने मैंने यूज किया है मैंने क्या यूज किया आपको देख रहा है सम इप जोड़ दो दो कहां से कहां तक सी टू से लेकर के स यह रेंज आप अपने सब मगर कंडिशन क्या है जोड़ना उसी को है जहां पर सी टू से सी एक्टीन में जो वैल्यूज है वह ग्रेटर देन फाइब कितने यह इन ही को जोड़ा जाएगा जो ग्रेटर दिन क्या है जो अपने लिखा था क्या लेखा है वाइफ जेंट से पाइप आपको जोड़ना है मगर कुछ कंडिशन के साथ तीसरा है सम आई एफस सम आई एफस में क्या है कि आपके पास जो पहला पार्ट है मैं आपको करके देखाऊँगा यहां पर आपके समय प्रैक्टिस करते हैं जो लेट सी इसमें तीन बेसिकली हमने क्राइटेरिय इस्तेमाल किया है एक क्राइटे आई एफस यह मेरे पास एक फॉंक्शन है उन्हें स्टार्ट करा देखो पहला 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 पार्ट है आपको देख रहा होगा यहां पर सम रेंज आपको किसी इसको जोड़ बनाना है जोड़ना किसको मैंने का मुझे मुझे जोड़ना है सी वन से सी टू से लेगे सी एट से सी एटीन ओके दूसरा पार्ट है कॉमा आप करा कि क्राइटेरिया रेंज वन आपका क्राइटेरिया क्या है रेंज वन का मेरा क्राइटेरिया रेंज वन का क्या था पहले वाले में क्या था आपने देखा था मैंने कहा था कि नोटबुक वाले बात करता हूं मैंने का ज बच्चों के मार्क जोड़के लाए जिनके नोडबुक वाले टॉपिक पर पांच नमर का अगर यह है तो इसमें तीन या तीन से ज्यादा आए हो तो मैंने लिखा क्या आप आपके है क्राइटीज है क्या दिया मैंने डी टू से डी एटीन विद्र टू से मैंने तो टैपिंग मिस्टेग कर दी और डी टू से डी एटीन वेट क्या हो हो ग्रेटर देन इक वस्टू परसें तो कम से हों इक कॉन्फूस में का सब्जेक्ट अच्छा हुगा तेकóc में शीटने अच्छा हुगा उन ही को अगें वाट आई डिट मैं फिर से लिखके दे रहा हूं मैं यह एक्सल पर भीजूंगा आप इसको देखेंगे यूज करेंगे बाद में क्या आप मेरे पास दूसरा कॉलम गया गया इटू से इली से कंडिशन लगा दी मैंने क्या हो ग्रेटर देनी इकवास टू तू पॉइंट फाइफ देखें यह करा 1002.5 है ऐसे जिनके यहाँ पर मैंने कंडिशन में कुछ चेंज कर रहा हूं कर देख रहा है तो क्या-क्या यह बता रहा है यह फिर्स्ट पार्ट क्या है सम्हें जो तो दूसरा पाट क्या है आपकी कंडिशन है किसमें से लगे उसका देख इससे पहले हम नहीं आपको काउंट करना है कि कितने हैं 17 से एसे ही काउंट इफ देखे काउंट इफ जब भी लगता है कंडिशन बन जाती है कुछ सर्थ है उसमें काउंट किस को काउंट करें काउंट कहां से करें मगर कब करें जब वैल्यू क्या हो greater than equals to 5 काउंट अभी करें जब greater than equals to 5 हो नेक्स्ट है काउंट आई-फैस सेम सम आई-फैस क्या था वह जोड़ने के लिए काम करता था कांट आई-फैस क्या करें करेंगा मगर दो या 2 से ज्यादा निरुस पर देखें मैंने आपह Alors他們 करके मुझे बताए जिन का क्या है जिन Нिका किया है कहां से कहां जोड़े city City मश्याती जोड़े मगर कंडिशन क्या रखें कंडिशन क्या रखें वैल्यू कैसी होनी चीह गरेटर लेस देन फाइब अभी मैंने लैस देन फाइब लेस देन फाइब और दी टू से डी एट्टीन में कंडिशन क्या रखें है less than equals to two हो चीह यह दो बात हैं जब हमारे पास मेट हो तब ही हमारी counting काउंट करके बताओ जिनके सिर में लाल टोपी लगी है या पैर में और पैर में काला जूता है और दूसरी कंडिशन क्या पताई सिर में लाल टोपी कि मुझे पता लग सकता है सबसे कम नंबर जो है वो दो मिलें किसी को ऐसी मैक्स है ऐसी मैक्स में क्या करेंगे वही मैक्स बने बनाए फंक्शन दी जाथ फर्मूला तो विरी शॉर्ट में जल्दी से आपको इफ कंडिशन पर बात करा हूं बहुत मज़ेदार है एक जांपि के दो होता है उसके डू आउटकम हो सकते है तो वहां पर फीफ्टी है तो तो ऑलेज से लिखा जाए घू कौन सा तो इस ने कहा कि अगर इस पे 50 से ज्यादा वैल्यू है अगर इस पे कम वैल्यू कैसे आएगी तो कम वैल्यू ऐसे आएगी मैं इसको समगर रखा तो इसको 5 करते हैं अभी तो आपने साथ दोस्तों मज़े की वाद है जैसा हिंदी में मतलब है और पहले तो हम into logical टेस्टे लिए और और को भी लाजिकल टेस्ट के लिए यूज करते हैं सब्सक्राइब करें तब करेंगे कैसी को अगर मैं इन तीनों में से कोई एक भी नहीं आएगा तो मेरी कंडिशन पॉल्स हो जाएगी मतलब मैं पार्टी नहीं शुरू करूंगा अच्छा और काकी इस देखते हैं आप इसको देखते हैं और मुझे उम्मीद है कि आप इसको टेस्ट करेंगे मैंने लिखा हुआ है कि अगर सी टू के नंबर पांच से ज़्यादा है मैंने फिप्टी परसंट की कर्णिशन डिटू पे धाई नंबर से ज़्यादा है और अब नाम तो आपको पढ़ने आ गए चालीस नंबर से ज्यादा है कॉमा कॉमा करके इनको सेपरेट करते हैं तो क् उस बच्चे को पास कर दिया जाए अब आप किसी भी बच्चे को फिप्टी परसंट से कम नंबर जो ही देंगे मैं इसको देता हूं चार दिया तो आप यहां ध्यान दीजीगा यहां फेल हो जागा देखना है यहां नहीं हुआ फेल क्योंकि यहां की कंडिशन जो है मैंन यहां क्या लिकाया मैंने क्या इसके लोगिकल टेस्ट और यहां तो सी तू में पांच से कम नंबर हो यह तो में थाहीं नंबर से कम यह जा किसी एक में 50% से कम नंबर तो भी फिलो जाए यह सब सब्सक्राइब तरीके हैं हम और और को किस तरीके से यूज़ करते हैं सो यह मेरा बताने का उतेश था आइधिंग सो एक्सल में जो भी चीजे में आपको बता सकता था जो में इस टाइम फ्रेम में हम बात कर सकते तो मैं सब्सक्राइब 2900 मेंल 360 में ईकτε Iya करता है जो मलब करते हैं यह आपको यह आपको किटना काम कर सकता है तो मैं इस तरीकी जत आ आपको दिखाता हूं कि हम क्या क्या काम excel से कल सकते च्पूटा सभी नमूना है मेरे पास एक यह सर्वे रिजल्ट था में पर आखड़े आये थे जिसका जो है रफ डेटा में आपको दिखा रहा हूं किया था वो बेसिकली लुक एड़ यह मेरे पास था रफ आखड़े यह ह कि किसने क्या कामने कुछ सवाल पुछे थे उन्होंने अब अलग-अलग तरीके से जवाब दिये तो अब देखिए कितना हुज डेटा है कहां पर रेटिंग है आप सब लोग टीचर्स हैं पड़े लिखे हैं यह सब सब इसको एनलाइज कर पाना हाउ टॉप लेकिन एक्स इसमें करीवें 100 से ज्याधा record है एक सो कुछ record है एक सो एक सो ट्रेपन होंगी मेरे ख्याल से ठीक है अब देखिए मैंने इससे रिपोर्ट निकाली है मैंने इस पे बहुत मैनुटन काम किया है और इस काम किया है पहला report तो यह निकाला है यह सब चलो मैंने हाथ से काउंट और काउंट इत्यादी लगाए हैं अब देखिए यहां से कितना मज़ेदार है आपको कितना अच्छा लगया मैंने एक सवाल पुछा था क्या जो इस सर्विसेश हैं उनकी अवेरनेस इंडिगेटर है यह जेंडर वाई तो इस सर्विसेश क्या हैं यह हमने नाम लि सिक्स्टीन लोगों ने कहा हाँ तो देखे आपशकी क्वैरी ग्रेंट के यह मने इसका उप्ला यह सब कियो आप बताना चाहें आगर हमारे पास लिटा है और हम उसको चाहें उट करना चाए यह despite have एक व्यू डेटा व्यू और डाउनलोड प्रॉस्पेट्स है नोटिस एनाउस्मेंट है इंपूर्टेंड डेट्स है यह हमारी इन्वस्टी की वेबसाइट का हमने करने के लिए सर्च किया था सो देखिए आप इसमें मेल में जो है वह एक्स्टीमली सेटिस्पाई हैं किसके बारे में ऑनलाइन एंविशन के बारे में कितने लोग 46 यह कैसे निकला मैं वहां से थोड़ी धून पाऊंगा मैनुवली धूना हाव टब जौब सो कितना मजेदार है एक्सल मैं चाहता हूं कि इसी तरह की मास्ट्री आप भी इससे बहतर मास्ट्री आप एक्सल में सीगा खूब सारा एक्सल का लाव उठाएं और थैंक्यू वेरी मच्च ऐसे मैंने बहुत सारी रिपोर्ट निकाली इसमें देखिए तमाम सारी रिपोर सवाल जवाब आपके पास हों मैं आपको यहां से करने की जो है सुविधा दे रहा हूं यू में आस्क आप लगतार बने वें उस समय से और बड़ा लंबा सेशन हो गया है तब से कुछ सवाल जवाब आप पूछना चाहरें कोई फीडबेक आप देना चाहरें तो प्लीज आप साजय कर सकते हैं